हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे यूट्यूब चैनल कॉमिक फ़ैन पर। चलिए दोस्तों शुरू करते हैं। देशभक्त डिटेक्टिव तिरंगा व वंडरमैन परमाणु की ये धमाकेदार two in one comics TuruPaachaal. चलिए शुरू करते हैं इस कॉमिक्स का पहला भाग। और दोस्तों, जिन्होंने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है, चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा ताकि ऐसे ही रोमांचक कॉमिक्स हम आपके लिए लाते रहें। चलिए शुरू करते हैं। संजय गुप्ता पेश करते हैं TuruPaachaal, देश का प्रधानमंत्री, सुरक्षा के नज़रिए से देश का सबसे महत्वपूर्ण वह व्यक्ति जो अति विशिष्ट जेड सुरक्षा प्रणाली के तहत हर समय सुरक्षा कर्मियों से घिरा रहता है। लेकिन देश की उथल पुथल भरी राजनीति के रहते जो वर्तमान प्रधानमंत्री है, वह कब भूतपूर्व होकर जेड प्रणाली से साधारण सुरक्षा व्यवस्था के बीच आ जाए, कोई नहीं जानता। और कब उस पर बुरी नज़र रखने वाले उसे खत्म करने के प्रयास में सफल हो जाएँ, किसी को नहीं पता। मुझे यहाँ लाकर क्यों बांधा गया है? कौन लेकर आया है मुझे यहाँ? तुम्हारी ज़िंदगी की बाजी का खत्म करने के लिए तुम्हें यहाँ बांधा गया है पूर्व प्रधानमंत्री महोदय, और तुम्हें किडनैप करके यहाँ लाने वाले हैं हम, यानी फ्लैश गैंग। और मैं हूँ फ्लैश गैंग के इस स्क्वाड का लीडर इक्का, वह इक्का जिससे टकराकर ताश का हर पत्ता खत्म हो जाता है। वैसे ही तुम भी खत्म होगे, क्योंकि तुम्हारी ज़िंदगी को ताश के पत्तों की तरह बिखरने इधर ही बढ़ रही है वह सुपर फास्ट ट्रेन। दूर से पटरियों पर धड़धड़ाती आती वह सुपर फास्ट ट्रेन कुछ ही देर बाद वहाँ पहुँच जानी थी, जिसमें सवार था दिल्ली पुलिस का super fast inspector inspector Vinay. मैं आपका बहुत शुक्रगुजार हूँ जो आपने मुझे अपने डब्बे में जगह दी। अब मैं आगरा में की गई केस की छानबीन की फ़ाइल को सही समय पर पुलिस हेडक्वार्टर पहुँचा सकूँगा। डोंट माइंड इंस्पेक्टर, कानून के रखवालों की मदद करना मैं अपना फ़र्ज समझता हूँ। ओह, ये इमरजेंसी अलार्म क्यों बजा? पियो पियो। यह तो तभी बजता है जब इंजन के सामने कोई भारी गड़बड़ हो। मुझे इंजन के ड्राइवरों के पास पहुंचकर उस गड़बड़ के बारे में जानना होगा। फिर गार्ड ने तेज़ी से अपने डिब्बे से दूसरे डिब्बे की तरफ़ दौड़ लगा दी। अब इंस्पेक्टर विनय भी वहाँ कहाँ ठहरा रहने वाला था। अगर इंजन के सामने ट्रैक पर सचमुच कोई गड़बड़ है तो इस ट्रेन में सवार सैकड़ों यात्रियों की जान खतरे में होगी। इसीलिए ऐसे में ज़रूरत है उसकी जो ट्रेन से पहले सामने मौजूद गड़बड़ तक पहुँच जाए, और ऐसा सिर्फ़ परमाणु ही कर सकता है। अपनी सुपर स्पीड से उड़ा परमाणु और पलक झपकते ही गड़बड़ तक जा पहुँचा। ओह, गड़बड़ तो सचमुच बहुत बड़ी है। अजीब सी पोशाक पहने कुछ लोग ट्रेन से किसी आदमी को मारना चाहते हैं।
लेकिन मेरे होते इनका नापाक इरादा कभी पूरा नहीं हो सकता। धड़ाक! और जब परमाणु की नज़र पटरी पर बंधे शख्स पर पड़ी तो उसके सारे शरीर में झुरझुरी दौड़ गई। ओ नो, ये तो भूतपूर्व प्रधानमंत्री श्री ठकराल है। अच्छा हुआ मैं सही समय पर पहुँच गया और एक अनर्थ होने से बच गया। फ्लैश गैंग के उन चार सदस्यों को बेहोश करने में परमाणु को सिर्फ़ आठ सेकंड लगे और नब्बे सेकंड पर वह ठकराल को आज़ाद कराने के लिए बढ़ गया। ट्रेन का ड्राइवर भी ट्रेन को रोकने का प्रयास कर रहा होगा, लेकिन मुझे नहीं लगता ट्रेन यहाँ तक पहुँचने से पहले रुक जाएगी। इसीलिए मुझे ठकराल साहब को यहाँ से हटा लेना चाहिए। ट्रेन के यहाँ पहुँचने से पहले ही। ओह, फ्लैश गैंग के दुग्गी तिग्गी को पीट कर तूने कैसे सोच लिया बेवकूफ़? खिलाड़ी की तूने बाजी जीत ली। क्योंकि इक्का की ताश की गड्डी में ऐसे ताश भी है जो तुझे क्या हाथी तक को रोक दे। ओह, हा हा हा, देखा परमाणु, रुक गया ना तू। अब तू उड़ नहीं सकता क्योंकि तू बुरी तरह चिपक गया है। इक्का ठीक कह रहा है, मैं उड़ नहीं पा रहा हूँ, लेकिन इस कैद से छूटना मेरे लिए बहुत आसान है। यह बटन दबाकर अपने शरीर के अणुओं को विखंडित करके मैं ट्रांसमिट हो जाऊँगा और फिर दूसरा बटन दबाकर मैं उड़ता हुआ ठकराल साहब तक पहुँच जाऊँगा। हा हा हा, परमाणु, तू ठकराल को आखिरी सांस तक बचाने की कोशिश कर और मैं इसे मारने की कोशिश करता हूँ। देखे हम में से कौन कामयाब होता है। तू ठकराल को ट्रेन से बचाने में कौन, या मैं उसे ट्रेन से मारने में। हा हा हा। हो, ये उसने दो ताश कैसे फेंके जो ठकराल साहब के दोनों कानों से चिपक गए हैं। कोई चक्कर है इन ताशों में। तभी गूंज उठी ट्रेन की धड़ धड़ की आवाज़। को मैंने ठकराल साहब को ट्रेन की टक्कर से तो बचा ही लिया। हो, यह क्या? धड़ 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 धड़। ठकराल साहब एकाएक बुरी तरह क्यों चीखने लगे? को ट्रेन के ब्रेकों की चीख के साथ ही ठकराल के हलक से गूंजी वह दर्दनाक चीख। अगले ही सन उसके जीवन की अंतिम चीख साबित हुई, क्योंकि तरबूज की तरह फट गया था उसका मस्तिष्क। साई साई कर रहे परमाणु के कानों में गूंजा इक्का का ठाका। हा हा हा, तू हार गया परमाणु। ठकराल को ट्रेन से मारने में मैं सफल हुआ। यह अलग बात है कि वह ट्रेन की टक्कर से नहीं, बल्कि ट्रेन की उस तेज आवाज़ से मरा, जिसे उसके कानों से चिपके एम्पलीफायर तासों ने इतना ज़्यादा एम्पलीफाई कर दिया था कि उसके मस्तिष्क की नसें उस आवाज़ को सह नहीं पाई और फट गई। क्रोध से कांप उठा परमाणु। हत्यारे, मैं तुझे ज़िंदा नहीं छोड़ूँगा। ऐसा करने के लिए तुझे मेरे पास आना पड़ेगा और मेरा ये ट्रिक पैक तुझे मुझ तक पहुँचने नहीं देगा।
और इतने समय में मैं ना जाने कहाँ, इतने समय में मैं ना जाने कहाँ से कहाँ पहुँच जाऊँगा। हा हा हा। फिर एकाएक, फिर इक्का एक छलांग भरकर एक तरफ़ खड़े अपने कार्ड प्लेन पर सवार हो गया और इधर परमाणु के सामने खड़ी हो गई कई तरह की मुसीबतें। ओह, इसके तांस से यह गहरा धुआँ कैसा निकला है? लेकिन परमाणु के लिए धुएँ की चादर से निकलना मुश्किल काम न था, परंतु ट्रिक पैक की अगली ट्रिक उसका रास्ता रोककर खड़ी थी। ओहो, ये चमकदार रोशनियाँ मुझे आँखें बंद करने पर मजबूर कर रही है। लेकिन आँखें बंद करके भी उड़ सकता था परमाणु, परंतु बंद आँखों से दिशा ज्ञान नहीं हो पाता, इसीलिए परमाणु इक्के के भाग निकलने की दिशा न जान पाया। अंधेरा जब आता है तो रोशन होती है लाइट, और दिल्ली में जब किसी पर मुसीबत आती है तो रोशन होता है सुरक्षा चक्र, जिसका रोशन होना किसी को देता है यह संदेश कि किसी मुसीबत जदा को उसकी ज़रूरत है, इसीलिए उसे बन जाना चाहिए तिरंगा। आकाश में यह सुरक्षा चक्र पुलिस हेडक्वार्टर की तरफ़ से चमक रहा है। कमिश्नर साहब को मेरी ज़रूरत है, इसीलिए मुझे ज़्यादा समय खराब न करते हुए तुरंत ही पुलिस हेडक्वार्टर पहुँच जाना चाहिए। विद्युत की गति से हेडक्वार्टर रवाना हुआ तिरंगा। लेकिन आज तिरंगा की किस्मत में पुलिस हेडक्वार्टर पहुँचना नहीं लिखा था। यह खेल क्या खे, यह नीचे क्या खेल खेला जा रहा है? ओ नहीं, यह तो मौत का खेल है जो खेला जा रहा है पूर्व प्रधानमंत्री भीष्म राज सिंह के साथ। लेकिन अब मेरी नज़र इस खेल पर पड़ गई है, इसलिए हो जाएगा इस खेल का दी एंड, क्योंकि गर खत्म कर डालेंगे गद्दार कोई देशभक्त हस्ती तो फिर खत्म हो जाएगी वतन परस्ती। बड़ा ओह, तिरंगा की उपस्थिति का आभास होते ही गुलाम और दहला संभले। बमों के धमाके और पूर्व प्रधानमंत्री की अंतिम चीखों को सुनने के लिए तरसते हमारे कानों को अपने शेर सुनाकर तूने जो पाप किया उसकी सजा के रूप में सुन यह अपनी मौत की आवाज़। तड़ाम! देशभक्ति का शेर तुम जैसे गद्दारों को सुनाकर मैंने तुम पर उपकार किया है, लेकिन उसके साथ शायद बैकग्राउंड म्यूज़िक की कमी रह गई, उसे भी पूरा कर देता हूँ और सुनाता हूँ तुम्हें घुसे, थप्पड़ और लातों की आवाज़। दहला उस ज़बरदस्त किक से दहल उठा, लेकिन जब किक आगे वार कर रही होती है तो गर्दन पीछे झुक जाती है। उफ, ये मेरी गर्दन में क्या आ गिरा? गुलाम की रस्सी। और जो इस रस्सी में एक बार फंस गया वह गुलाम का गुलाम बन गया, क्योंकि फिर ज़िंदगी भर नहीं छूट पाता वह गुलाम की रस्सी की जकड़ से। गुलाम ने बेहद तेज़ी से तिरंगा को अपनी रस्सी में जकड़ दिया।
अब बेबस हो चुका था तिरंगा। हा हा हा, देखा तिरंगा, अब तू चाहकर भी हिल डुल नहीं सकता। इसीलिए तेरी भलाई इसी में है कि तू यूँ ही पड़ा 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 सिंह की मौत का तमाशा देख, और यह मौत उसे मिलेगी धमाका गेम के ज़रिए। धमाका गेम मेरी इजाद की गई एकदम नई गेम है। इसमें उस केमिकल से भीगे ताशों का इस्तेमाल किया जाता है, जो फेंकने के साथ ही हवा से घर्षण करके जल उठते हैं और जा टकराते हैं अपने निशाने पर, और फिर होता है धमाका। बड़ाम, आह! और इस धमाके के बीच जब गूंजती है शिकार के चीखने की आवाज़ तो बड़ा मज़ा आता है। बड़ा ही सिंपल है यह खेल। ताश फेंकते जाओ, धमाके करते जाओ और शिकार की चीख का आनंद लेते जाओ। बड़ाम, कड़ाक। कभी कभी इस तरह निशाना चूक भी जाए तो कोई बात नहीं। खेल मत रोको, उसे जारी रखो। उफ, सिंह साहब को खत्म करने के लिए, करने से पहले बुरी तरह प्रताड़ित कर रहा है वह। किसी भी समय वह उस बड़े बम को अपना निशाना बना सकता है। और उससे पहले ही मुझे अपने आप को इस रस्सी से आज़ाद कराकर सिंह साहब को बचाना है। लेकिन इस रस्सी से आज़ाद होने का रास्ता क्या है? यह जलता हुआ ताज जो, जो गुल, गुलाम का निशाना चूकने के बाद मेरे पास आ गिरा है, यह मुझे मुक्ति दिलाएगा। लेकिन तब जब मैं प्रयास करके उस तक पहुँच जाऊँ, अपनी पूरी शक्ति लगाकर तिरंगा ने किया वह प्रयास और सफल भी हुआ। रस्सी जलते हुए ताश तक जा पहुँची है। अब देखते हैं कि वह आग रस्सी को कब तक जला पाती है। तिरंगा के बंधनों को जलने में कुछ देर का समय लगना था, जबकि गुलाम अपने नापाक इरादे को तुरंत ही पूरा करने की ठान चुका था। धमाका गेम की यह बहुत बड़ी खराबी है कि इसमें खिलाड़ी लाख चाहकर भी अपनी उत्सुकता पर काबू नहीं रख पाता। हर खिलाड़ी मेरी तरह बम्पर धमाका सुनने को बेताब रहता है और उछाल देता है एक ताश असली बम की तरफ़। इस तरह या अब एक पल बाद ही सुनाई देगा कर्णप्रिय बम्पर धमाका। नहीं सुनाई देगा वह धमाका, क्योंकि तिरंगा ऐसा नहीं होने देगा। तिरंगा ने सिंह साहब की ज़िंदगी को मौत के ठीक जबड़े से वापस खींच लिया, लेकिन वह गुलाम और उसके साथियों को वहाँ से फरार होने से नहीं रोक पाया था। हो भाग निकले मेरे हाथ आ जाते तो मैं आसानी से यह बात जान सकता था कि यह फ्लैश गैंग क्या है और समाज को अपनी पकड़ में लेने के लिए उसकी जड़ें कहाँ पनप रही है और वे पूर्व प्रधानमंत्री सिंह साहब की हत्या करना क्यों चाहते हैं। फिर तिरंगा पूर्व प्रधानमंत्री की तरफ़ पलटा। ये आपको यहाँ लेकर कैसे पहुँचे सर? उन चारों ने हमारे निवास पर हमला कर दिया और हमारे सारे सिक्योरिटी गार्ड्स को ठिकाने लगाकर हमें किडनैप करके यहाँ ले आए। पूर्व प्रधानमंत्री के उन शब्दों ने झंकृत कर दिया तिरंगा का मस्तिष्क। फ्लैश गैंग सिंह साहब की हत्या करना चाहता था तो उन्होंने उन्हें उनके निवास पर ही क्यों नहीं मार डाला? उन्हें किडनैप क्यों किया? और किडनैप किया भी तो उनकी हत्या करने के लिए किसी सुनसान जगह जाने की बजाय शहर के इस व्यस्त इलाके में क्यों आए? प्यों प्यों, सवाल कई हैं जिनके जवाब अगर मैं खोज लूं तो शायद एक बहुत बड़े रहस्य का पर्दाफाश कर सकता हूं। तभी दूर से बज उठे पुलिस के सायरन ने तिरंगा को चौंकाया। पुलिस यहाँ आ रही है सर, वे आपको सही सलामत किसी सुरक्षित स्थान पर पहुंचा देगी। मैं चलता हूं, अब मुझे यहां से सीधा पहुंचना है पुलिस हेडक्वार्टर, जहां से आकाश में चमक रहा है सुरक्षा चक्र। चलिए दोस्तों, इस भाग में इतना ही। ये रोमांचक कॉमिक जारी है, अगले भाग में भी मिलते हैं इसी कॉमिक्स के अगले भाग में। तब तक के लिए धन्यवाद।